हेलो फ्रेंड्स, Tanvi's Kitchen में आपका स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं vanilla extract यानी vanilla essence. Vanilla essence का एक सब्स्टिट्यूट हम आज यहाँ बनाने जा रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोग बेकिंग करते हैं, सबको इंटरेस्ट होता है और vanilla essence ऐसी चीज़ है जो बेकिंग में, बिस्किट बनाने में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। जितने भी बेकरी प्रोडक्ट हैं ज़्यादातर केक वगैरह बनाने में, डेजर्ट में, हर चीज़ में यूज़ होता है। तो vanilla essence का यूज़ सबसे ज़्यादा है। लेकिन कभी आपको vanilla essence नहीं मिलता है या आपकी कोई चीज़ बनाने की इच्छा हो रही है और vanilla essence डालना है आपको और आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो आप इसे बहुत ही आसानी से घर में बना सकते हैं और वो भी बिल्कुल बिना किसी झंझट के। और ये जो चीज़ें हम यहाँ देख रहे हैं वो आपको बहुत ही आसानी से आपके घर में ही मिल जाएंगी और इसे आप बना के तीन से चार महीने आराम से स्टोर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए और क्या प्रोसेस है वो देखते हैं। तो हमने यहाँ पर लिया है, ये कॉफ़ी है। यहाँ मैंने टू टीस्पून कॉफ़ी ली थी, टू टीस्पून ग्रेनुअल चीनी उसमें डाली और टू टीस्पून बहुत तेज उबलता हुआ गर्म पानी इसमें डाला और बहुत अच्छे से इसे फेंटा। फेंट के इस तरीके से हमने इसका ये लिक्विड बना लिया। तो जब अब ये लिक्विड तैयार हो जाएगा, अब हम इसे ठंडा कर लेंगे तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। इस तरीके से हम इसे एक बाउल में कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है टू टेबल स्पून पानी और इसको हमने अच्छी तरीके से बॉईल किया था। बॉईल करने के बाद इसे हमने ठंडा कर लिया है पानी को और मैं यहाँ पर ये पानी डाल देती हूँ और इसको भी हम अच्छे से इस तरीके से घोल के मिक्स कर लेंगे। पानी को बॉईल करना और ठंडा करना बहुत ज़रूरी है जब हम दो दोबारा इसमें पानी मिला रहे हैं, क्योंकि जो बॉईल किया हुआ पानी है तो ये इसे प्रिजर्व करेगा, तीन से चार महीने ख़राब नहीं होगा। अब हम इसमें ये डाल रहे हैं दो चुटकी खाने वाला सोडा यानी बेकिंग सोडा और इसको हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करते ही थोड़ा सा इसका कलर चेंज होना शुरू होता है, बहुत माइनर सा। ये देखिए डार्क से बिल्कुल लाइट होना शुरू हो गया ये।
एक मिनट के लिए इसे इसी तरीके से हमें घोलना है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है और इसको हमें नॉर्मल टेम्परेचर पे ढक के एक दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो यहाँ पर ये देखिए एक दिन हो चुका है और ये हम रखते हैं एक दिन के लिए फर्मेंटेशन के लिए, ताकि जो बेकिंग सोडा है इसमें फर्मेंट करे और ये टेस्ट डेवलप करे। और हालांकि vanilla essence में कोई अपना बहुत ज़्यादा टेस्ट नहीं होता है। और इसको हम छान लेंगे और इसको आप भर के रख सकते हैं एयर टाइट डिब्बे में, या जो छोटी-छोटी शीशियाँ आती हैं उस तरीके की शीशी में किसी में भी भर के आप इसे रख सकते हैं। इसे आपको फ्रिज में रखना है। ये फ्रिज में जब रखेंगे तो तीन से चार महीने तक बिल्कुल सुरक्षित रहेगा और आप अपने किसी भी डेजर्ट में, आइसक्रीम में, केक में, बिस्किट्स में, किसी भी चीज़ में जिसमें आपको vanilla essence की ज़रूरत हो उसमें आप डाल सकते हैं। तो ये लीजिए homemade vanilla extract तैयार है, वो भी बिना किसी झंझट के। तो अगर आपके पास vanilla extract नहीं है, essence नहीं है, तो आप इसे इजीली बना सकते हैं और तीन से चार महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। आप आइसक्रीम में, किसी भी डेजर्ट में, बेकिंग के किसी भी रेसिपी में आप इसे डाल सकते हैं। तो इसे ज़रूर बनाइएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ।